धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। Bihar समेत चौदह राज्यों में चुनाव हुए थे। चुनावी नतीजे सामने आ चुके हैं जो दिखा और बता रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी सब तरफ कामयाब हुई है, चाहे वो साउथ इंडिया हो, चाहे वो नॉर्थ इंडिया हो या पश्चिमी इंडिया हो, यानी कि पश्चिमी भारत हो। लेकिन हम भाजपा को लेकर बात नहीं करना चाहते, वो बातचीत तो तमाम लोग कर ही रहे हैं। यहाँ बातचीत होनी चाहिए कांग्रेस को लेकर। कांग्रेस को लेकर बातचीत इसलिए होनी चाहिए क्योंकि वो एक नेशनल पार्टी है। वो यूपी में पिछले तीस साल से ख़त्म हो चुकी है, लेकिन अभी भी लगता नहीं है कि वो वहाँ ज़मीन पर उतर के काम करने को तैयार है। गुजरात में भी उसका हश्र आपने देखा, मध्य प्रदेश में भी हश्र देखा, जहाँ उससे सत्ता छीनी गई थी वहाँ भी वो वापसी नहीं कर पाई। और Bihar में जो वो हारी उसका वजह से महागठबंधन सरकार बनाने से चूक गया और एनडीए जो है सरकार बनाने में कामयाब हो गया। तो कांग्रेस आखिर क्यों नहीं सुधर पा रही है? और क्या वाकई में कांग्रेस सुधर पा तो रही है लेकिन वो कामयाब नहीं हो पा रही है, या उसकी कोशिशें हैं ही नहीं कामयाब होने जैसी? बहुत सारे पहलू हैं, इन्हीं के आसपास अपनी बातचीत को रखने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ जुड़ रहे हैं देश के जाने माने पत्रकार रवि अरोड़ा जी। पत्रकारिता का लंबा अनुभव रखते हैं और एक ऐसे पत्रकार, बहुत से पत्रकार तो आजकल आप देख रहे हैं मेकअप किया स्टूडियो में आके बैठ गए, झैझ जनाजन झैझ जनाजन बातें की, जानते कुछ है नहीं, लेकिन ज़मीन से संपादक का तक का सफ़र जो किया है वो नाम है रवि अरोड़ा। इसलिए बहुत सारी चीज़ों को वो प्रैक्टिकली तौर पर जानते समझते हैं। बहुत शुक्रिया सर हमें वक्त देने के लिए।
नमस्कार।
जी, मेरा पहला सवाल आपसे ये है, उत्तर प्रदेश से शुरुआत करते हैं। उत्तर प्रदेश में तीस साल से कांग्रेस नहीं है, अभी सात सीटों पे चुनाव हुए, सात में से छह सीटें बीजेपी जीत गई है, एक पर सपा जीत गई है। कांग्रेस जो है कहीं भी खाता नहीं खोल पाई है, जबकि उसके सामने दो हज़ार बाईस जैसा जो है आम विधानसभा चुनाव खड़ा हुआ है उत्तर प्रदेश में, और उन्होंने प्रियंका गांधी को प्रोजेक्ट कर रखा है उत्तर प्रदेश के अंदर।
बिल्कुल सही कहा आपने अकरम जी। मुझे जो लगता है कांग्रेस अब शायद 125 साल के अपने सफर में अब थक गई है और उसकी थकान को आप इस तरह से देखें कि उसके नेताओं के हाव भाव में, चेहरों पर, उनकी रीति नीति पर, उनकी कार्यशैली में एक किस्म का अवसाद भी है। आप इसको इस तरह से भी समझें कि एक पार्टी जो एक अरसे से अपना फुल टाइम अध्यक्ष नहीं चुन पा रही हो, तो वो उसको कैसे अवसाद में ना माना जाए।
जी। जी। हम्म।
उत्तर प्रदेश की तो बात आप कर रहे हैं, मैं तो पूरे देश भर के हिसाब से अगर कांग्रेस की बात करूं तो आप ये देखें कि कांग्रेस की जो अध्यक्षा रही हैं सोनिया गांधी, वो इस समय भी कार्यकारी अध्यक्ष हैं, वो अध्यक्ष पद पे रहना नहीं चाहती। Rahul gandhi जो कांग्रेस के सर्वमान्य नेता हैं, वो तय किए बैठे हैं कि मुझे कांग्रेस का अध्यक्ष बनना नहीं है।
पार्टी के सौ से बड़े नेता, चाहे वो गुलाम नबी आजाद हों, कपिल सिब्बल हों, शशि थरूर हों, भूपेंद्र हुड्डा हों, ऐसे बड़े नेता चिट्ठी लिख रहे हैं कि कांग्रेस में का फुल टाइम नेता हो और गांधी परिवार से बाहर का हो।
जी।
उसको लेकर पार्टी में आपस में बिखराव है, लड़ाई झगड़े हैं और कहीं कोई तय नहीं कर पा रहे हैं। तो एक पार्टी जो अपना अध्यक्ष तक तय ना कर पा रही हो, उससे किसी बहुत बड़ी सफलता की, बहुत बड़े जुझारू अभियान या राजनीति की उम्मीद करना मुझे लगता है आज की तारीख में तो बेमानी होगा।
जी।
क्या ये इसलिए हो रहा है कि कांग्रेस अपनी विचारधारा खो चुकी है या विचारधारा पे नहीं रही है? वो सिर्फ एक बाजारू तरीके से, मैं बाजारू वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, हो सकता है किसी को ऐतराज़ हो, पत्रकारिता में शोभा नहीं देता है, लेकिन बाजारू ऐसे कि चुनाव के दौरान आ गए, चमक गए और चुनाव जीत लिया, वो इस तरीके की राजनीति करने पे आ गई है, इस वजह से फैल हो रही है?
मुझे ऐसा नहीं लगता। मैं समझता हूं कि कांग्रेस ने अपनी विचारधारा तो नहीं छोड़ी है और उसकी जो विचारधारा से हालांकि वो विचलित होती पिछली बार चुनाव में नजर आई, जब Rahul gandhi मंदिरों में तालियां बजाते और कीर्तन करते हुए दिखाई दिए और कपड़ों के ऊपर जनेऊ वाला जो प्रकरण सब हुआ, तो उसमें थोड़ा सा विचलित तो हुए, लेकिन मूलतः कांग्रेस अपनी उसी विचारधारा पे टिकी हुई है। लेकिन कांग्रेस के चरित्र में एक खास बात आपको देखने को मिलेगी कि यह एक बहुत अच्छी सत्तारूढ़ पार्टी साबित होती रही है। आप आजादी से लेकर आज तक का कार्यकाल देख लें, कांग्रेस का कार्यकाल बहुत अच्छा रहा है, बहुत संतोषजनक रहा है। मनमोहन सिंह की दो सरकारें रहीं और देश ने काफी उसमें तरक्की की, और नरसिम्हा राव की सरकार आई तो गाड़ी को एकदम यू टर्न ही उन्होंने मार दिया। देश किस तरह से किस अर्थव्यवस्था के तहत चल रहा था और वो कहां से कहां ले आए उनको। लेकिन यह पार्टी विपक्ष में आकर कमजोर और फेल हो जाती है।
जी।
जबकि भाजपा का आप चरित्र देखें कि भाजपा देश की सबसे अच्छी विपक्षी पार्टी साबित होती है।
जी।
विपक्ष की राजनीति वो करना जानते हैं, लेकिन वो सरकार चलाना नहीं जानते।
जी।
सरकार में आते हैं तो वही सब करने की कोशिश करते हैं जो कांग्रेस करती है।
जी।
कांग्रेस की नकल करते हैं और नकल के जो अकल चाहिए वो शायद उनके पास नहीं होती और उनकी सरकारें हो हल्ला तो बहुत करती है लेकिन सफल जमीनी स्तर पर नहीं दिखाई देती। कांग्रेस इससे उलट विपक्ष में आकर आराम करने लगती है।
<laughs>
अब आप देखें Rahul gandhi बहुत अच्छे नेता हैं और उनका जो चरित्र है, उनका जो भी उनकी कार्यशैली है वो बड़ी पवित्र सी नजर आती है।
जी।
कहीं वो गलत मुद्दे नहीं उठाते और कहीं दीन दुखियों के बीच में पहुंच भी जाते हैं, मेहनत भी करते हैं।
जी। जी।
लेकिन जब modi मैजिक के सामने कांग्रेस Rahul gandhi को खड़ा करती है तो वो कमजोर हो जाते हैं।
हम्म।
जाहिर है modi आज की तारीख में देश में सर्वमान्य नेता हैं और Rahul gandhi को लेकर तमाम तरह की अफवाहें, उनको लेकर चुटकुले जो छोड़े गए हैं भाजपा द्वारा, वो सौ बार बोले गए झूठ के सच हो जाने जैसा हो गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब modi मुकाबिल राहुल राहुल की बात आती है तो जनता फिर राहुल की बजाय modi को चुनना पसंद करती है।
हम्म।
इसको लेकर कांग्रेस को मुझे लगता है पुनर्विचार करना चाहिए।
आपने कहा इसको लेकर कांग्रेस को पुनर्विचार करना चाहिए, क्योंकि वो जो तुलना होने लगती है modi और राहुल की, उसको लेकर तो जरूर विचार करना चाहिए, उसमें वो हल्के पड़ जाते हैं। लेकिन मैं आप ही के जवाब से सवाल को आगे लेके चलता हूं। आपने कहा विचारधारा पे अभी तक कामयाब है कांग्रेस, मेहनत नहीं कर रही है। उत्तर प्रदेश में फिर आना चाहूँगा, सात सीटों पे चुनाव था, उपचुनाव था, मेहनत कर सकती थी क्योंकि ज़मीनी सतह पर कांग्रेस फिलहाल पिछले कुछ दिनों में दिखाई दे रही है, लेकिन नज़र तो कहीं नहीं आए, कोई बड़ा नेता नहीं पहुंचा।
अकरम जी, ये कांग्रेस को फिर मैं ऊपर से शुरू करता हूं। राज्यों में जो कांग्रेस के छत्रप तैयार होते हैं वो पार्टी की रीति नीति से सरक जाते हैं। जैसे कि आप देखें, रीता बहुगुणा उत्तर प्रदेश में भाजपा कांग्रेस की बड़ी नेता थी, वो भाजपा में चलेगी।
जी।
नरेश अग्रवाल थे, तमाम तरह के ऐसे नेता थे जो कांग्रेस के थे लेकिन बाद में छिटक के दूसरी पार्टियों में चले गए।
हम्म।
देश भर में भी आप देखें, बीजू पटनायक थे, शरद पवार थे, तमाम बड़े ऐसे नेता हैं जो राज्यों में आज चंद्रशेखर उधर बैठे हैं। तो ये जो तमाम राज्यों में बड़े नेता हैं उनको कांग्रेस संभाल कर नहीं रख पाती और संभाल कर नहीं रखने की वजह से जब राज्य में कोई पार्टी का नेता नहीं होता तो फिर जमीनी स्तर पर कोई दिखाई नहीं देता, तो जनता फिर किसको चुने?
हम्म।
खाली Rahul gandhi के नाम पर तो वोट नहीं दे सकती। उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी को उन्होंने खड़ा तो किया है, लेकिन प्रियंका गांधी उस स्तर पर सक्रिय नहीं दिखाई दे रही जिस स्तर पर उम्मीद उनसे की जा रही थी।
हम्म। हम्म।
हालांकि प्रियंका गांधी राहुल से बेहतर करती हुई दिखाई दे रही हैं, उनके बातचीत का तरीका, मुद्दों को उठाना और किस तरह से प्रतिक्रिया देने का, जैसे बसों का मामला आया था तो किस तरह से उन्होंने प्रतिक्रिया दी, वो बहुत ही सधी हुई नेता की प्रतिक्रिया लगती थी।
जी। हम्म।
लेकिन सिर्फ प्रतिक्रियाओं देने से काम नहीं चलता, जमीन पर भी उतरना पड़ता है।
लेकिन मैं अगर एक शब्द का प्रयोग करूं कामचोर, वो मैं इसलिए कह रहा हूं कि bihar में लड़ने के लिए सत्तर सीटें मिली। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जो तीन सौ तीन सांसदों के साथ खुद प्रधानमंत्री बैठे हैं और अगले दो हज़ार चौबीस तक उनको कोई डिगाने वाला नहीं है, वो जाके बारह रैलियां करते हैं। लेकिन आप Rahul gandhi को जब देखेंगे जो सत्तर सीटों पे चुनाव लड़ रहे हैं, महज उन्नीस पे जीते हैं, वो आठ रैलियां करते हैं। तो Rahul gandhi क्या प्रधानमंत्री से भी ज़्यादा बिजी रहते हैं क्या? इन लोगों को तो विपक्ष में रह के ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए।
यही मैं कह रहा हूं कि विपक्ष में आकर जो सत्तारूढ़ पार्टी का आचरण कांग्रेस ओढ़ लेती है, उसी का खामियाजा उसको भुगतना पड़ता। और भाजपा विपक्ष में रहते हुए भी, सत्ता में रहते हुए भी विपक्ष जैसी भूमिका में रहती है और पूरी तरह सक्रिय रहती है। अब Rahul gandhi, इसमें एक खास बात देखें कि Rahul gandhi वहां पर आठ सभाएं करते हैं, लगभग अट्ठावन विधानसभाओं को वो कवर करते हैं।
जी। जी।
और आप देखें कि जो कहा जा रहा है वो काफी हद तक सत्य भी है कि Rahul gandhi की जहां जहां सभा हुई वहां वहां महागठबंधन का प्रत्याशी हारा।
जी।
इसको Rahul gandhi का फेलियर माना जाए या उनकी सभाएं ऐसे क्षेत्रों में लगाई गई ये माना जाए, या कहीं कोई किसी किस्म के संचालन में रैलियों के कोई कमी रह गई।
हम्म।
अब आप देखें, इसका परिणाम तो यही माना जाएगा कि जहां जहां modi जाते हैं वहां modi मैजिक चलता है, जहां जहां राहुल जाते हैं वहां कांग्रेस ही नहीं महागठबंधन की जो प्रमुख बड़ी पार्टी है वो भी हार जाती है।
लेकिन मैं इसको थोड़ा और आगे बड़ा मेहनत के तौर पे ले जाना चाहता हूं। मध्य प्रदेश 28 सीटों का चुनाव हो रहा था, वहां पे भाजपा ने सत्ता उनसे छीनी है, वहां पे जिस जोरदार ढंग से लड़ना चाहिए था, Rahul gandhi प्रियंका गांधी को मैदान में उतरना चाहिए था, यूपी में उतरना चाहिए था। आप आदित्यनाथ योगी से तुलना कर लीजिए, वो bihar में जाके प्रचार कर रहे हैं, 19 रैलियां उन्होंने की हैं वहां पे, 16 सीटों पे जीत मिली है वहां पे, वो अपने प्रदेश में भी प्रचार कर रहे हैं, लेकिन ये कहीं गायब हैं, दिखाई नहीं दे रहे हैं।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, और इसी का खामियाजा भुगते हैं। जिस तरह से मध्य प्रदेश में इन्होंने दिग्विजय सिंह और कमलनाथ के जिम्मे सारी कहानी छोड़ दी, उन्हीं के जिम्मे था चुनाव लड़ना, जबकि उधर ज्योतिरादित्य किस तरह से एक्टिव थे और इन्हीं के साथी पुराने रहे, तो वो जिस तरह से काम कर रहे थे इन्होंने काम नहीं किया और उसी का नतीजा रही। अब आप ये देखिए कि जिस प्रदेश में उनकी सरकार अभी कुछ महीने पहले तक रही हो, उस प्रदेश में उनकी ये गत बनी, और उसकी वजह यह है कि पार्टी कहीं जमीन पर उतरती हुई दिखाई नहीं दी। अब आप देखें रा, राजस्थान और पंजाब के अलावा कौन सा बड़ा राज्य कांग्रेस के पास रह गया, काम क्या बचा है, क्या काम केंद्र में क्या ऐसा काम हो रहा है, कौन से मुद्दे उठाए जा रहे हैं, राज्यों में जहां चुनाव हो रहे हैं, उपचुनाव हो रहे हैं, उस पर कहां ये दिखाई दे रहे हैं। भाजपा 2022 को लेकर उत्तर प्रदेश में अभी भी पूरी तरह सक्रिय है।
जी जी जी। बि-, bihar चुनाव के बाद फिर से एक बहस खड़ी हुई है कि जब स्ट्रक्चर नहीं था तो 70 सीटें क्यों ले ली गई लड़ने के लिए, ये कहा गया कि 70 सीटें क्यों दे दी गई। अब आपके सामने 2022 में उत्तर प्रदेश है जहां कांग्रेस को लगता है कि वह वापसी कर सकती है प्रियंका गांधी के चेहरे पे। आपको लगता है उत्तर प्रदेश में इनके पास स्ट्रक्चर है, ये लड़ पाएंगे चुनाव?
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं है, और जमीनी स्तर पर कार्यकर्ताओं का बहुत अभाव है। और मुझे लगता है कि राज्यों को लेकर कांग्रेस को अपनी नीति बदलनी चाहिए। बड़े भाई की भूमिका में नहीं, अब छोटे भाई की भूमिका में उन्हें आना पड़ेगा। जैसा कि और मुझे लगता है अब कोई क्षेत्रीय पार्टी उनसे गठबंधन करते समय राज्यों में, खासतौर पर उत्तर प्रदेश में जैसे अब चुनाव आएंगे दो साल बाद, उनको देखते हुए मुझे लगता नहीं कि कोई पार्टी उनके साथ गठबंधन करेगी, और करेगी तो बहुत ज्यादा सीटें देगी। Bihar का उदाहरण है, सत्तर सीटों के लिए कांग्रेस डिजर्व नहीं करती थी। कांग्रेस को तीस से अधिक सीटें नहीं दी जानी चाहिए थी।
जी।
अगर तीस पैंतीस सीटें कांग्रेस को दी गई होती तो यकीनन तेजस्वी प्रदेश के मुख्यमंत्री होते, क्योंकि वो सीटें जाहिर है उनके पास होती और वो निकाल कर ले जाते।
जी।
कांग्रेस की ये बड़ी भूल थी और अब राज्यों को लेकर भी उसको अपनी मूछ कुछ नीचे करके बैठना चाहिए।
आपने बड़े भाई और छोटे भाई की भूमिका का जिक्र किया, पर मुझे लगता है कि कांग्रेस ने भी मान लिया है कि वो छोटा भाई है। हमने देखा झारखंड में उसने समझौता करके चुनाव लड़ा और कम सीटों पर वो रही और एक वहाँ की स्थानीय पार्टी के पीछे खड़ी रही। Bihar में भी वो एक स्थानीय पार्टी के पीछे खड़ी रही। तो छोटे भाई की भूमिका में तो उसने अपने आप को मान लिया, इससे तो कोई दो राय नहीं कर सकता। ये हमें उदाहरण 2017 में उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिला था, यहाँ भी उन्होंने अपने आप को छोटे भाई की भूमिका में मान लिया था। लेकिन हम बात कर रहे हैं वो जो काम नहीं करते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश में चुनाव है, चुनाव से दो तीन महीने पहले ये लोग आना जाना शुरू कर देंगे और आके खटिया बिछा देंगे और सोचेंगे कि बस हो गया चुनाव। जैसे बीजेपी की तुलना करेंगे अभी से, तो वो अभी से अपने कैंडिडेट फाइनल करना शुरू कर देगी, अभी से काम करना शुरू कर देगी। वैसे जब तक ये काम नहीं करेंगे तब तक शायद इनको रिजल्ट मिलेगा नहीं। सर
बिल्कुल ठीक कहा आपने। भाजपा के पास एक बहुत बड़ा कैडर है जो कांग्रेस के पास कहीं दिखाई नहीं देता। जैसे मैं देखूं अखबारों में जिस तरह से खबरें छप रही हैं, 2022 को लेकर बूथ कार्यकर्ताओं तक का चयन भाजपा ने शुरू कर दिया। कांग्रेस के पास अभी बूथ की शायद लिस्ट भी नहीं पहुंची होगी।
जी।
तो ऐसे में जिसके पास जमीनी कार्यकर्ता हैं, जिसके बूथ के कार्यकर्ता अब घरों में जाने शुरू हो गए हैं, कार्यकर्ताओं के प्रशिक्षण शिविर शुरू हो चुके हैं क्षेत्रीय स्तर पर। एक एक विधानसभा क्षेत्र में चार चार प्रशिक्षण शिविर भाजपा लगा रही है, बूथ कार्यकर्ताओं को उसमें संबोधित किया जा रहा है, पार्टी के सैकड़ों नेता इस काम में लगे हुए हैं। कांग्रेस का कहीं इस मुद्दे पर कहीं दूर दूर तक कहीं नामो निशान नहीं।
जी।
ऐसे में सिर्फ अपना हाथ का बिल्ला लेकर, हाथ की छाप लेकर आप कमल का मुकाबला नहीं कर पाएंगे, आपको ये सोचना पड़ेगा। जो मैंने बड़े भाई छोटे भाई की बात की वो स्वभावगत है।
जी।
सीटों के मामले में तो ये कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, लेकिन स्वभावगत जो आचरण है, यूपी में भी आपने देखा था किस तरह से जो आचरण रहा Rahul gandhi का, अखिलेश उन्हीं की वजह से डूबे।
अच्छा। हम्म।
और तेजस्वी को लेकर भी ये रहेगा कि आप इतनी कम रैलियां, प्रधानमंत्री के मुकाबले भी पूरी रैली नहीं कर पा रहे, जबकि प्रधानमंत्री के पास एक हजार काम है, Rahul gandhi के पास इस समय क्या काम है।
हम्म। एक चीज़ मैं समझना चाहता हूं और मुझे पता है कि आप ग्राउंड ज़ीरो से उसके बारे में जब खाका खींचेंगे तो लोगों के सामने एक तस्वीर ज़रूर उभरेगी। क्या लोगों में कांग्रेस के प्रति कुछ अट्रैक्शन बाकी रह गया है, या लोगों ने मान लिया है कि भैया अब इसे पीछा छुड़ा लो, इसमें कुछ दम नहीं है, या लोग आज भी चाहते हैं कांग्रेस जिंदा हो?
देखिए, मुझे लगता है कि कांग्रेस के पिछड़ने का कारण यह है कि कांग्रेस अपने आप को भाजपा के मुकाबले खड़ा नहीं कर पा रही।
जी।
कांग्रेस के भाजपा के मुकाबले खड़ा ना होने की वजह से ही क्षेत्रीय पार्टियां उठ रही हैं, क्षेत्रीय पार्टियों का प्रभाव आपको दिखाई दे रहा है। यदि कांग्रेस प्रभावी हो जाए अपने आप, कांग्रेस को आप देखें पिछले एक दशक में आप मुझे बताएं कि कौन सा नया कांग्रेस ने नेता खड़ा किया, कौन सा नया नेता पैदा किया।
जी। हम्म।
नए नेताओं की जो सप्लाई लाइन है वो कांग्रेस के पास है ही नहीं।
हम्म।
पिछले दर्जन एक दशक से आप देख लें, वही Rahul gandhi, वही प्रियंका गांधी, वही सोनिया गांधी और राज्यों में वही दस पांच नेता। जो उनके दूसरी श्रेणी के नेता हैं उनकी लेग पुलिंग हो रही है, उनको आगे बढ़ने से रोका जा रहा है, नए नेता खड़े नहीं हो पा रहे हैं। जो प्रभावी नेता, युवा नेता निकल कर आ रहे थे वो पार्टी छोड़ रहे हैं, ज्योतिरादित्य चले गए हैं, सचिन पायलट जाते जाते बचे हैं और पता नहीं कब तक पार्टी में रहेंगे।
हम्म। हम्म। जी।
तो नई सप्लाई लाइन कोई पार्टी अगर पीछे से नए पुराने नेता फना होते चले जाएंगे, नए नेता आते चले जाएंगे, तभी पार्टियां चलती हैं।
हम्म।
भाजपा को आप देख लीजिए, हर दस पांच साल बाद वो एक नया नेता खड़ा कर देती है।
हम्म। एक सवाल मैं आपसे समझना चाहता हूं सर, लोकसभा चुनाव के बाद चुनाव होता है कई सारे राज्यों में, दिल्ली में एक स्थानीय पार्टी है, बीजेपी को धूल चटा देती है। झारखंड में एक स्थानीय पार्टी है, बीजेपी को धूल चटा देती है, जो उसका सीएम होता है रघुवर दास, वो भी अपनी सीट नहीं बचाता पाता है। महाराष्ट्र में एक स्थानीय पार्टियां होती हैं, वो भाजपा के रथ को रोक देती हैं। लेकिन जहां सीधे फाइट में मैंने देखा है, चाहे गुजरात हो, मध्य प्रदेश हो, जहां जहां पे सीधे फाइट में कांग्रेस है, वहां पे भाजपा ज़्यादा मजबूत होती है।
देखिए, इसकी वजह ये है कि कांग्रेस का वोट बैंक अब देश में पांचवें हिस्से तक भी नहीं रहा। 2019 के चुनाव में देखा था आपने कि 19 फीसदी वोट कांग्रेस को पड़े, जबकि भाजपा को सैंतीस फीसदी पड़े, और पूरे एनडीए की बात करें तो 45 फीसदी पड़े।
हम्म।
जब सीधा मुकाबला होगा तो सत्रह फीसदी, उन्नीस फीसदी वाला सैंतीस फीसदी के मुकाबले खड़ा नहीं हो पाएगा।
हम्म।
इसके दो ही तरीके हैं, या तो उसके गठबंधन बहुत मजबूत हो, या उसके स्थानीय नेता मजबूत हो, या उसकी विचारधारा जनता के गले उतरे। स्थिति यह कि कांग्रेस की विचारधारा का देश पक्षधर है। देखिए, अगर देश पक्षधर नहीं होता, कांग्रेस को, भाजपा को वोट सैंतीस फीसदी नहीं, सत्तावन फीसदी या सड़सठ फीसदी मिलते। यानी कि आप देख सकते हैं कि बाकी बचा वोट जो है वो भाजपा के विरोधियों का है।
हम्म।
उस वोट को कांग्रेस के खेमे के नीचे लाने का काम कांग्रेस का है, जनता का या दूसरी पार्टियों का नहीं।
इस मामले में कांग्रेस फेल हो रही है और उसका जनाधार धीरे धीरे खिसक रहा है।
बहुत बड़ी बात कही और आपने शायद निचोड़ निकाल दिया है कि भाजपा को सैंतीस फीसद वोट मिला है, तिरसठ फीसद वोट आज भी उसके खिलाफ है। ज़रूरत है उस वोट को यूनाइट करने की। और वाकई में देखिए, हम जीते हैं भारत में और यहाँ चमत्कार को नमस्कार है। कुछ चमत्कार कांग्रेस को दिखाना पड़ेगा तभी लोग उसके साथ आएंगे, जुड़ेंगे। ये सच है कि लोग जुड़ना ज़रूर चाहते हैं, लोग ये नफरत वाली राजनीति पसंद नहीं करते हैं। फिर जुड़ेंगे आपसे सर किसी और टॉपिक के साथ। बहुत अच्छे से आपने बताया कि कांग्रेस जो है वो किस तरीके से अपना नुकसान अपने ही हाथों से कर रही है, किसी और को जिम्मेदार वो ठहरा नहीं सकती। ये एक अलग बात है, कभी मीडिया को जिम्मेदार ठहरा दीजिए, कभी ईवीएम को जिम्मेदार ठहरा दीजिए, लेकिन बेचारे आप बनकर जो है भारत में जो आगे अपनी राजनीति को नहीं ले जा सकते। आपको एक सशक्त नेता के तौर पे उभर के सामने आना पड़ेगा, अपना एक संगठन मजबूत करना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया, बने रहेगा धाकड़ खबर के साथ। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए अवलस्ते मुद्दे लेकर हम आपके सामने होंगे हाजिर। फिलहाल अभी हमें इजाज़त।